दुनिया की सबसे बड़ी cricket लीग IPL का भैया भौकाल ये है कि इसकी हर एक खबर बन जाती है हेडलाइंस। लेकिन इस बार जो खबर हेडलाइन बनी है वो IPL सीजन के चार महीने पहले ही सबसे बड़ी हेडलाइन बन गई है। जी हाँ, और मेरे हिसाब से तो इस बार जो खबर आ रही है वो IPL के इतिहास का सबसे बड़ा ट्रांसफर होने जा रहा है। होने जा रहा है इसलिए बोला क्योंकि फ्रेंचाइजी को अपनी फाइनल लिस्ट आज यानी 26 नवंबर शाम चार बजे तक सौंपनी है। और IPL में तो भाई कुछ भी हो सकता है अंतिम समय तक, लेकिन अगर सब कुछ वैसा ही चलता रहा ना जैसा कि चल रहा है तो शाम तक IPL के सबसे बड़े ट्रांसफर की खबर आ जाएगी। hardikpandya गुजरात छोड़ करके वापस मुंबई पहुंच जाएंगे। हालांकि इसमें है एक बड़ा पैच और IPL के नियमों के हिसाब से hardikpandya है हाई रिस्क पर, उन पर लग सकता है पूरे सीजन में ना खेलने का बैन भी। तो भाई अगर आप ये सोच रहे हैं कि सब माजरा क्या चल रहा है, अगर आप करंट अफेयर से बिल्कुल भी अनजान हैं, आप मेरे वीडियोस भी नहीं देखते हैं, आपको कुछ भी नहीं पता, तो फिर मैं आपको माजरा समझाता हूं, कहानी को शुरू से शुरू करता हूं, तो बने रहिए वीडियो में। अगले साल होने वाले IPL का मिनी ऑक्शन इस साल दिसंबर में दुबई में शुरू होने जा रहा है। इस सीजन में कौन सा खिलाड़ी किस टीम की तरफ से खेलने वाला है यह इस बात पर डिपेंड करेगा कि कौन सी टीम अभी किस खिलाड़ी को छोड़ेगी और कौन सी टीम किस खिलाड़ी को छोड़ रही है। इस बात की लिस्ट फ्रेंचाइजी को आज शाम तक चार बजे तक बोर्ड को सौंप देनी है। इस अंतिम टाइमलाइन से पहले एक ट्रेडिंग भी चलती है जिसमें एक टीम दूसरी टीम से खिलाड़ियों का एक्सचेंज करती है और इस बार भी कई प्लेयर्स हुए हैं एक्सचेंज। कौन सी वो प्लेयर और क्या रही अब तक की ट्रेडिंग हाईलाइट्स? तो सबसे बड़ी हाईलाइट तो बने hardikpandya. gujrattitans hardikpandya को छोड़ने जा रहा है। क्या hardikpandya? जी हाँ, hardikpandya, जिस खिलाड़ी ने पहली बार में ही गुजरात को कप्तानी करते हुए IPL का खिताब दिला दिया और दूसरी बार भी लगभग लगभग टाइटल को डिफेंड भी करा दिया था फाइनलिस्ट बनाकर। एक ऐसा खिलाड़ी जो इस समय भारत का इकलौता फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर है और एक ऐसा खिलाड़ी जिसके पास मैच विनिंग एबिलिटीज है, उसको गुजरात ने जाने दिया। भाई मैंने तो आज तक किसी को अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारते हुए नहीं देखा है, मैंने तो आज तक किसी को जिस थाली में खाया उसी में छेद करते हुए नहीं देखा है, या फिर मैंने तो आज तक किसी को उसी शाख को काटते हुए नहीं देखा है जिस शाखा पर वो बैठा हो। लेकिन भैया अब मैंने गुजरात को देख लिया है। लेकिन भैया कहानी का दूसरा पक्ष भी तो हो सकता है। हो सकता है कि gujrattitans hardikpandya को ना जाने देना चाहता हो, hardikpandya खुद ही मुंबई जाना चाहते हो, या फिर हो सकता है कि भैया पंड्या जी को मुंबई के कप्तान बनने का ऑफर मिल गया हो, क्योंकि rohitsharma का टी ट्वेंटी कैरियर तो अब लंबा होने से रहा। अगर ऐसा है तो मुंबई और hardikpandya के बीच एक खिचड़ी काफी पहले से पक रही होगी और जो IPL के नियमों के विरुद्ध है, इसके लिए खिलाड़ी को बैन तक किया जा सकता है और किया नहीं जा सकता, बल्कि ऐसा पहले हुआ भी है। दो हज़ार दस में रविंद्र जडेजा ने राजस्थान रॉयल्स का कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं किया था क्योंकि वह बाकी टीमों के कॉन्टैक्ट में थे और ज्यादा पैसों की डील चाहते थे।
और यह बात लीक हो गई और रविंद्र जडेजा को 2010 के सीजन से बैन कर दिया गया था। तो क्या hardikpandya भी बैन हो जाएंगे? क्योंकि इस ट्रेडिंग में भी कई सारी दिक्कतें अभी नजर आ रही हैं। तो फिलहाल तो ये तय हुआ है कि मुंबई वाले हार्दिक के बदले गुजरात को कोई खिलाड़ी नहीं देंगे, बल्कि उनकी कीमत 15 करोड़ रुपए देंगे जो गुजरात ने चुकाई थी ऑक्शन में। अगर हार्दिक को पहले रिलीज किया जाता और हार्दिक होने वाले मिनी ऑक्शन में आते तो इतना तो तय था कि वो IPL इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी बन सकते थे। ऐसे में मुंबई को एक गोल्डन डील मिल गई है भाई। कुल मिलाकर के ये डील बहुत ही ज्यादा मिस्टीरियस है और खतरनाक भी hardikpandya के लिहाज से। आपको क्या लगता है कि hardikpandya ने क्या सही किया गुजरात को छोड़ करके मुंबई जाने का फैसला करके?